फ्रेंड्स, आज की हमारी रेसिपी है u.p का फ़ेमस degi korma, जो कि बहुत ही ज़्यादा लोग लाइक करते हैं और जितने भी यहाँ पर फंक्शन या शादियाँ वगैरह होती हैं उसमें ये मेन डिश होती है। आप इसको घर में किस तरह से बना सकते हैं, आज मैं आपको वही बताने वाला हूँ। Khan's kitchen में आपका स्वागत है। मेरा नाम है वजीउर रहमान ख़ान। तो चलें शुरू करते हैं।
ये हमने oil लिया है, ये तकरीबन 250 ml था और इसके अंदर 50 ग्राम हमने घी ऐड किया है और इसमें 300 साढ़े तीन सौ ग्राम हम अनियन स्लाइस भी ऐड कर रहे हैं और इसको हम परफेक्ट गोल्डन ब्राउन करेंगे। आपको परफेक्ट गोल्डन ब्राउन ऑनियन किस तरह से करनी है इसका लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा, क्योंकि अगर आपकी प्याज परफेक्ट गोल्डन नहीं होगी तो आपका korma सही नहीं बनेगा। परफेक्ट कोरमे के लिए परफेक्ट गोल्डन ब्राउन होना प्याज का लाजमी है और ये एकदम क्रिस्पी होनी चाहिए और बिल्कुल ना ज़्यादा डार्क कलर ना लाइट कलर। इसको रखते हैं साइड में और जो बचा हुआ हमारा oil है जिसमें से हमने प्याज को निकाला है, इसके अंदर 6 हरी इलायची, इनके हमने सीड निकाल लिए हैं और 1.5 इंच का टुकड़ा darcheeni का इसमें ऐड कर दिया है।
2 टेबल स्पून ginger garlic paste और 5 सेकेंड इसको हिलाएंगे और इसके बाद फ़ौरन इसमें ऐड कर देंगे Mutton। आप इसके अंदर अपनी मनपसंद जो भी गोश्त लेना चाहें ले लें, चाहे बड़े का ले लें या चिकन ले लें, बस कुकिंग टाइम में फ़र्क हो जाएगा। ये तकरीबन 700 ग्राम Mutton लिया है हमने। 1 मिनट फ्राई करने के बाद इसके अंदर क्वार्टर टेबल स्पून हम ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। 5 मिनट इसको इसी तरह से फ्राई करेंगे हल्दी के साथ इस मीट को और 250 ग्राम दही ऐड करेंगे इसमें। तो अब इसको चलाएंगे थोड़ा सा, जिससे ये दही अच्छे से मिक्स हो जाए इसके अंदर।
एक पिसा हुआ प्याज, मीडियम साइज़ का प्याज था, इसको हमने बारीक पीस लिया है, वो हम इसमें ऐड कर देंगे।
2-3 पत्ते इसमें तेज़पात के ऐड कर देते हैं। एक badi ilaychi ली है, इसके सीड हम निकाल लेंगे और इसका सिर्फ इसमें छिलका ऐड करेंगे, सीड हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। और इसको कर देते हैं कवर। जब तक ये पक रहा है इस बीच में मैं आपको मसाला दिखाता हूँ खुशबू का। 8-9 काली मिर्च, आधा फूल jawitri का और ये badi ilaychi के सीड, 6-7 long और ये हरी इलायची के बीच एक टुकड़ा jayfal का। ये एक चौथाई हिस्सा होगा, अगर बड़ा jayfal है तो चौथाई हिस्सा ले लें, अगर छोटा jayfal है तो उसके 3 टुकड़े कर लें। 5-7 मिनट हो चुके हैं पकते हुए और अब टाइम है इसमें कुछ और मसाले डालने का। ये मसाले हम थोड़ा सा बाद में डालेंगे, डाल रहे हैं क्योंकि इसमें मसालों की खुशबू ख़त्म हो जाती है, ख़ास तौर से धनिए की। तो अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं 2 टेबल स्पून धनिया, 1 टेबल स्पून लाल मिर्च, 1 टेबल स्पून पीली मिर्च और नमक हस्ब ज़ायक़ा। मिर्चें आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं।
और अब अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। अब इन सबको मिक्स करने के बाद इसको आप कुक करना है आपको जब तक ये पूरा तरह से टेंडर ना हो जाए। कुकिंग करेंगे हम इसको मीडियम हीट के ऊपर। ज़्यादा तेज़ आँच ना रखें क्योंकि ये इसका जो मसाला है, ये जो दही वगैरह का लिक्विड है, वो सब खुश्क हो जाएगा और आपका गोश्त नहीं गलेगा। ज़रूरत पड़े तो इसके अंदर थोड़ा बहुत पानी ऐड कर सकते हैं। मीट हमारा टेंडर हो चुका है, अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने प्याज ब्राउन की थी और जो हमने आपको खुशबू के मसाले दिखाए थे, उन दोनों को हमने मिक्स में पीस लिया है। अगर आप चाहें तो उसको इमाम दस्ते में क्रश करके भी डाल सकते हैं, उससे और भी अच्छा टेक्सचर आएगा। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें एक table spoon Kewra water add करेंगे और कवर करके छोड़ देंगे तकरीबन पाँच मिनट के लिए बहुत ही स्लो हीट पर और ये हमारा रेडी है फ्रेंड्स, इसमें से बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है और इसको देखकर ही आपको भूख लग रही होगी।
korma.
इसको आप इंजॉय करें रुमाली रोटी या तंदूरी रोटी के साथ। रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe our channel and press the bell icon. दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।